आज हम तैयार करेंगे बिल्कुल क्रिस्पी करारी बाजार से बेहतर Kela Chips, जो कि बिल्कुल आसान तरीका से। I hope आप लोगों को रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हे एवरीवन, नमस्ते।
Mammis Kitchen में आप लोगों को दिल से स्वागत करती हूँ।
सबसे पहले हम कच्चे केले लेंगे, जिसे हम रॉ बनाना बोलते हैं। उसे लेकर धोने के बाद इसी तरह हम कुकर में डाल लेंगे। आप चाहते तो उसका डंठल भी काट कर हटा सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसी तरह डाल ली और साथ में थोड़ी सी पानी और नमक हल्दी डालते हुए इसे हम कवर कर लेंगे। गैस पे इसे हमें रखकर दो सीटी आने देंगे। जब दो सीटी आ जाए गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसे निकाल कर थोड़ी सी ठंडा कर लेंगे। अब देखिए केले को हम इसी तरह नाइफ से काट लेंगे।
और ऊपर जो केले के पील रहता है, जो छिलका, इसे हमें हाथ से इसी तरह हटा लेंगे। बिल्कुल आसान सा रेसिपी और बिल्कुल क्विक भी बन जाता है। देखिए फिर हमें केले को इसी तरह नाइफ से पतला पतला जिसी तरह हम चिप्स तलते बस उसी तरह हम काट लेंगे। एक बात ध्यान दीजिए, हम जब कच्चे केले काटते हैं ना, हमारा फिंगर वगैरह सारे ब्लैक हो जाता है। उसी से बचने के लिए मैंने इसी तरह आप लोगों का साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि आप लोग आसान से भी घर पे बिना झंझट से इसे तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हम इसे काटने के बाद गैस पे एक पैन रख लेंगे और ऑयल डालकर बिल्कुल हीट ऑयल में इसे हम डाल लेंगे। जब हम इसे डाल लेंगे ना, गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे इसे हमें तल लेंगे। यहाँ पर देखिए केले डालने के बाद हमें एक पिंच नमक भी ऐड कर लेंगे, क्योंकि ना हमारा जो चिप्स थोड़ी सी नमकीन बने। फिर यहाँ पर देखिए नमक डालते हुए हाई फ्लेम पे इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक क्रिस्पी और थोड़ी सी गोल्डन हो जाए, तब तक के लिए इसे हमें गर्मा ऑयल में डालकर हाई फ्लेम पे तल लेंगे। देखिए यहाँ पर धीरे धीरे दो से तीन मिनट के अंदर बिल्कुल क्रिस्पी करारी हमारा Banana Chips बनकर तैयार हो चुकी। अब इसे हमें ऑयल से निकाल लेंगे। मैंने देखिए सारे एक ही साथ में डाल ली और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। इसी तरह आप भी बिल्कुल आसान से ढेर सारे बना सकते। अब देखिए इसे हमें ऑयल में हटा लेंगे। फिर इसे हमें टिश्यू का ऊपर रख कर यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिए, जब हमारा चिप्स गर्म रहता है तभी हमें मसाला ऐड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी ब्लैक साल्ट ऐड कर रही हूँ और साथ में हमें थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग और साथ में चिली फ्लेक्स, आप कोई भी स्पाइस पाउडर डाल सकते हैं। जब चिप्स गर्म रहता है तभी डालकर इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। देखिए इसी तरह हाथ से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर ठंडा करने के बाद सुनिए इसका आवाज़, बिल्कुल मज़ेदार क्रिस्पी करारी हमारा आसान सा Kela Chips बनकर तैयार हो चुकी। आप इसे बिल्कुल ठंडा कर ले, फिर जार में स्टोर करें। बारिश टाइम में इसे जब मन करे निकाले और महीने तक इसे एंजॉय करें। बिल्कुल नमी नहीं पड़ेगी। यहाँ पर बिल्कुल क्रिस्पी और करारी रहता है। इसी तरह मैंने भी बनाती हूँ, इसलिए आप लोगों का साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि ना आप लोग आसान से घर पे बाजार से बेहतर और महंगाई चिप घर पे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। I hope आप लोगों को रेसिपी बहुत पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर।